दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे the Bard Bard of Avon William Shakespeare को। विलियम शेक्सपियर की लाइफ के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ हम लोग इनके प्लेज को डिस्कस करेंगे, मतलब आ, कौन से प्लेज इन्होंने कब लिखे और इसके अलावा इनका हिस्टोरिकल, सोशल और पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट भी डिस्कस करेंगे इनकी एज का। काफ़ी कुछ नया जानने को मिलेगा दोस्तों इस वीडियो में। मैं कोई भी चीज़ पहले बताई हुई इस वीडियो में नहीं बताऊंगा, कुछ चीज़ें हो सकती है जो रिपीट हो, लेकिन काफ़ी कुछ इस वीडियो में आपको नया जानने को मिलेगा। काफ़ी डिटेल से ये वीडियो बनाई है, काफ़ी सारी जानकारी मैंने कलेक्ट की है दोस्तों, काफ़ी मेहनत लगी है इस वीडियो को बनाने में। शुरू करते हैं।
विलियम शेक्सपियर फेमस है अपने ड्रामाज की वजह से। एक टाइम था जब बाइबल के बाद सबसे ज़्यादा पढ़े जाने वाला टेक्स्ट था विलियम शेक्सपियर के ड्रामाज। शेक्सपियर को बार्ड ऑफ एवन भी कहा जाता है क्योंकि वो एवन की पैदाइश थे। स्ट्रेटफोर्ड अपॉन एवन में उनका जन्म हुआ था। बार्ड का मतलब होता है पोएट, यानी कि पोएट ऑफ एवन। इनके वर्क्स थे लगभग 38 टू 39 ड्रामाज इन्होंने लिखे, 154 सोनेट्स इन्होंने लिखी और दो लॉन्ग नैरेटिव पोएम्स इन्होंने लिखी और दूसरी कुछ पोएट्री इन्होंने लिखी थी। 1564 स्ट्रेटफोर्ड अपॉन एवन में इनका जन्म हुआ था, वहीं इनकी डेथ भी हुई थी 1616 में। इन्होंने अपने लाइफ टाइम में एलिजाबेथन एज भी देखी और Jacobean age भी देखी और इन्हीं के टाइम पर इंग्लैंड में रेनेसा भी आया था। वाइफ का नाम था एन हैथवे, जो इनसे आठ साल बड़ी थी। तीन बच्चे थे उनसे इनको, दो बेटियां और एक बेटा। शेक्सपियर का सिर्फ एक ही बेटा था जिसका नाम था हैमलेट शेक्सपियर। हैमलेट शेक्सपियर की 11 साल की उम्र में डेथ हो गई थी और इसका नाम ध्यान से देखो शेक्सपियर के एक प्ले हैमलेट से मिलता जुलता है। तो कई सारे स्कॉलर्स ये मानते हैं कुछ तो कनेक्शन है हैमलेट प्ले में और शेक्सपियर के बेटे में। शेक्सपियर के पेरेंट्स का नाम था जॉन और मैरी। 18 साल की उम्र में शेक्सपियर की एन से शादी हो गई थी। एन इनसे 8 साल बड़ी थी, यानी कि 26 साल की एज थी एन की उस वक्त और शेक्सपियर की थी 18 साल की एज। शादी के 6 महीने बाद इनकी एक बेटी हुई, सबसे बड़ी बेटी इनकी। अब आप ये पूछोगे कि शादी के 6 महीने बाद बेटी कैसे हुई, तो इनकी वाइफ एन पहले से ही प्रेग्नेंट थी, तो इनकी सबसे बड़ी बेटी हुई इनकी शादी के 6 महीने बाद और उसके बाद दो बच्चे और हुए जो कि जुड़वा थे, भाई बहन थे, जिसमें से भाई था हैमनेट, इनका बेटा हैमलेट शेक्सपियर, वो 11 साल की उम्र में गुजर गया। फिर 1585 के आसपास शेक्सपियर लंदन आ गए और वहाँ अपना करियर शुरू किया। पार्टनरशिप में खुद की ड्रामा कंपनी के ये मालिक बन गए, जिसका नाम था, उस ड्रामा कंपनी का नाम था लॉर्ड चैम्बरलेन्स मैन, और इसी कंपनी को बोलते हैं किंग्समैन। कैसे इसका नाम किंग्समैन पड़ा मैं आगे बताऊंगा। अभी के लिए ये याद रख लो कि 1613 तक एक्टिवली शेक्सपियर ने अपना राइटिंग का काम किया, उसके बाद वो रिटायर हो गए थे कंप्लीटली। 49 की एज में उन्होंने पूरी तरह से रिटायरमेंट ले लिया था और 52 की एज में वो गुजर गए। 1585 से 1613 तक जो भी इन्होंने वर्क्स लिखे वो माना जाता है कि इन्होंने खुद ने नहीं लिखे। बहुत सारे इनके कंटेम्प्रेरीज भी बोलते थे और बाद के ऑथर्स भी बोलते थे, बाद के क्रिटिक्स भी बोलते थे कि इन्होंने बहुत सारे काम खुद से नहीं लिखे, बल्कि किसी और ने इनके वर्क्स को लिखा है और क्रेडिट शेक्सपियर खा गए। और इसके रीजंस वो देते हैं, सबसे पहले तो शेक्सपियर कभी यूनिवर्सिटी नहीं गए थे तो इतने बड़े बड़े ड्रामाज उन्होंने कैसे लिख दिए। दूसरा, शेक्सपियर ने जहां भी अपने सिग्नेचर किए हैं वहां कहीं भी अपने नाम की स्पेलिंग उन्होंने ठीक नहीं लिखी, तो ये रीज़न देते हैं, तो वो इतने बड़े बड़े ड्रामाज कैसे लिख सकते हैं। तीसरा, उनको तो अपना नाम बोलना तक नहीं आता था, वो विलियम शेक्सपियर ऐसे कुछ बोलते थे अपने नाम को। ये सब थियोरीज हैं, ये सब सिर्फ माना जाता है। शेक्सपियर ने अपनी लाइफ में सबसे पहले कॉमेडीज़ लिखी, उसके बाद हिस्ट्री प्लेज लिखे, उसके बाद ट्रेजेडीज़ लिखी, और शेक्सपियर की लाइफ का सबसे बेस्ट हिस्सा था ट्रेजेडीज़। जो ट्रेज-, ट्रेजेडीज़ थी वो सबसे ज़्यादा फेमस हैं। फिर ट्रेजेडीज़ के बाद अपने करियर के आखिरी हिस्से में उन्होंने ट्रेजिक कॉमेडीज़ लिखी, जिसे रोमांस भी कहा जाता है। उसके बाद बहुत सारे वर्क्स को शेक्सपियर ने कोलैबोरेशन में लिखा, लेकिन कोई भी प्ले शेक्सपियर ने नाम कमाने के लिए नहीं लिखा था। कहा जाता है कि उन्होंने सारे प्लेज पैसा कमाने के लिए लिखे थे। शेक्सपियर की उसी ड्रामा कंपनी में उनके दो एक्टर दोस्त थे, जिन, जिनके नाम हैं जॉन हेमिंजेस और हेनरी कॉन्डल। उन्होंने शेक्सपियर के प्लेज का फर्स्ट फोलियो पब्लिश करवाया 1623 में, और इसी फर्स्ट फोलियो का प्रीफेस लिखा था बेन जॉनसन ने। बेन जॉनसन शेक्सपियर के एक अच्छे दोस्त थे। उन्होंने शेक्सपियर के लिए प्रीफेस में एक कोटेशन लिखी थी, not for an age but for all time. ये कोटेशन शेक्सपियर के लिए बेन जॉनसन ने लिखी थी उनके फर्स्ट फोलियो के प्रीफेस के अंदर। शेक्सपियर के फादर एक ग्लव मेकर थे, यानी कि दस्ताने बनाने का काम करते थे, और उनकी एजुकेशन हुई थी किंग्स न्यू कॉलेज से। एक ग्रामर स्कूल था ये, वहाँ पर इनको वो क्या है चैरिटी से चलता था, इसलिए वहाँ पर इनको एजुकेशन मिली थी किंग्स न्यू स्कूल से। अब दोस्तों यहाँ पे 1582 में जब शेक्सपियर की शादी हो गई और उनके बच्चे हो गए, उसके बाद 1585 से 1592 तक का सात सालों का ये जो हिसाब है ये कहीं नहीं है। इन सालों को कहा जाता है शेक्सपियर्स लॉस्ट ईयर्स। और कई लोगों का मानना है कि इन सात सालों के बीच शेक्सपियर अपने घर से भागकर लंदन स्ट्रगल करने के लिए आ गए थे। फिर वो लंदन स्टेज में परफॉर्मेंस देने लगे। 1592 के आसपास उन्होंने लंदन स्टेज में प्लेज लिखे और परफॉर्मेंस दिया, और तब जाकर शेक्सपियर का नाम सामने आने लगा। अब उस टाइम पर जो न्यूज़पेपर्स थे उन्होंने शेक्सपियर पर बड़ा अटैक किया, उनके क्रिटिक्स उन पर अटैक करते थे। और इतने अटैक होने के बाद में ये चीज़ तो तय हो गई थी कि ये प्लेराइट लंबी रेस का घोड़ा है, ये बहुत आगे जाएगा। और 1594 आते आते इनके प्लेज इनकी खुद की कंपनी परफॉर्म करती थी। इनकी कंपनी हो गई थी जिसका नाम था लॉर्ड चैम्बरलेन्स मैन।
और 1603 में क्वीन एलिजाबेथ की डेथ हो गई थी। उसके बाद जेम्स फ़र्स्ट ने इस कंपनी को रॉयल पेटेंट दे दिया और इस कंपनी का नाम बदलकर इस कंपनी का नाम कर दिया किंग्समैन। याद रखना दोस्तों, पहले ये था, इसका नाम था कंपनी का लॉर्ड चैम्बरलिन्स मैन। 1603 में क्वीन एलिजाबेथ की डेथ के बाद में जेम्स फ़र्स्ट जब इंग्लैंड की गद्दी पर बैठा, उसने इस कंपनी को एक रॉयल पेटेंट दे दिया और उसके बाद इसका नाम बदलकर कर दिया किंग्समैन। और इससे पहले यानी कि 1599 में शेक्सपियर ने टेम्स रिवर के सदर्न हिस्से पर पार्टनरशिप में खुद का थिएटर भी खोल लिया था, जिसका नाम था ग्लोब थिएटर। ग्लोब थिएटर किसका थिएटर था? शेक्सपियर का। और शेक्सपियर का थिएटर उस टाइम पर ऐसा थिएटर था जहाँ पर सब टाइप की ऑडियंस आ सकती थी। ज़रूरी नहीं था कि कोई अपर क्लास के ही लोग आए वहाँ पर। उनका मानना था कि भीड़ भीड़ को खींचती है, तो वो भीड़ को आने से कभी मना नहीं करते थे। ऐसे ही अपने प्लेज को परफॉर्म कर करके ग्लोब थिएटर से बहुत सारा पैसा कमाने के बाद में विलियम शेक्सपियर ने लंदन में और स्ट्रेटफोर्ड अपॉन एवन में अपनी प्रॉपर्टीज़ खरीद ली, बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ खरीद ली और उस टाइम पर जो इन्वेस्ट किया था अपने पैसे को, वो उनकी प्रॉपर्टीज़ एकदम डबल हो गई। यानी कि जब तक शेक्सपियर रिटायर हुए तब तक बहुत पैसे वाले हो चुके थे। लंदन में ज़्यादातर अपनी प्रॉपर्टीज़ उन्होंने खरीदी थी, लेकिन एक प्रॉपर्टी इन्होंने स्ट्रेटफोर्ड अपन एवन में भी खरीदी थी अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए। 1610 में शेक्सपियर अपनी पब्लिक लाइफ से रिटायर हो गए। राइटिंग से रिटायर नहीं हुए, बल्कि पब्लिक लाइफ से रिटायर हो गए, क्योंकि उस वक्त लंदन में प्लेग फैल गया था। लेकिन पता नहीं इतनी कम उम्र में रिटायरमेंट लेने का फैसला शेक्सपियर का सही था या गलत। खैर, फिर भी जब वो रिटायर हो गए, इसके बावजूद वो लंदन आया जाया करते थे अपने दामाद, सबसे बड़े दामाद के पास में, और जॉन फ्लेचर जैसे प्लेराइट्स के साथ मिलकर वो उस वक्त तक कोलैबोरेशन में लिखते थे अपने राइटिंग्स को। उस वक्त वो अपने बड़े दामाद के साथ में टाइम स्पेंड करते थे और 1613 में उन्होंने अपना राइटिंग का काम पूरा किया, यानी कि अपना लास्ट प्ले कंप्लीट किया। उस प्ले का नाम भी आगे मैं आपको बताऊंगा। और 1613 में उन्होंने अपने राइटिंग करियर से भी रिटायरमेंट ले लिया। फिर वो अपना ज़्यादातर ज़्यादातर टाइम स्ट्रेटफोर्ड अपन एवन में अपने घर में गुजारते थे और आने वाले तीन सालों तक उन्होंने वहाँ पर टाइम गुजारा। 1616 में अप्रैल के महीने में उनकी डेथ हो गई और शेक्सपियर को वहीं के पास के चर्च में एक कब्र में दफनाया गया और उसके ऊपर एक लाइन लिखी हुई है, एक लाइन लिखी हुई है शेक्सपियर की कब्र के ऊपर, जिसका मतलब ये है कि मेरी हड्डियों को हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है और अगर किसी ने भी इसको खोदने की या पत्थर को हाथ लगाने की कोशिश की तो उसको सांप लगेगा। हाथ लगाने का मतलब तोड़ने की कोशिश की, ये वो लाइन है। शेक्सपियर का आखिरी प्ले टू नोबल किंग्समैन माना जाता है दोस्तों। और शेक्सपियर हमेशा फैशन को ध्यान में रखकर लिखा करते थे, यानी कि जो चीज़ ज़्यादा चल रही है वही लिखा करते थे। उनके करियर का बेस्ट पार्ट था उनकी ट्रेजेडीज का, जो उन्होंने Jacobean age में लिखी थी। लेकिन फिर भी क्रोनोलॉजिकली उनके प्लेस को अगर आप देखो तो आपको खुद लगेगा कि शेक्सपियर हमेशा फैशन के हिसाब से लिखते थे, फैशन के हिसाब से उन्होंने खुद को चेंज किया था।
कि किस चीज़ का ट्रेंड चल रहा है आजकल मार्केट में। उनको एलिजाबेथन ड्रामेटिस्ट जरूर कहा जाता है, लेकिन उन्होंने अपने बेस्ट वर्क्स यानी कि उनकी ट्रेजेडीज Jacobean age में लिखी थी। अब बात की जाए इतनी बिजी लाइफ के अंदर पोएट्री कहां से लिख ली शेक्सपियर ने। 1593 से 1594 के आसपास लंदन में प्लेग फैल गया था। उस वक्त थोड़े टाइम के लिए शायद थिएटर्स को क्लोज कर दिया गया था। उस वक्त शेक्सपियर ने पोएट्री लिखी। ये उन दो वॉल्यूम्स के नाम है जिनको शेक्सपियर ने उस वक्त लिखा था, और इसी बीच अ लवर्स कंप्लेंट को भी शेक्सपियर ने लिखा, शेक्सपियर ने लिखा और इसमें शेक्सपियर की सोनेट्स भी शामिल थी। वो अपनी सोनेट्स को अपनी प्राइवेट डायरी में लिखते थे। पब्लिश करवाना तो दूर की बात है, वो तो ये तक नहीं चाहते थे कि कोई इनको पढ़े। ये जो 154 सोनेट्स है शेक्सपियर की, इन सोनेट्स को डार्क लेडी और फेयर यूथ में बांटा गया है। ड्रामा तो ड्रामा, शेक्सपियर अपने पोएटिक वर्क्स की वजह से भी इंग्लिश लिटरेचर में ऑल टाइम फेवरेट हैं। ऑल टाइम पॉपुलर पोएट बन गए along with Emily Dickinson, Robert Frost and Walt Whitman. इसके अलावा शेक्सपियर ने आयम्बिक पेंटामीटर को भी इन्वेंट किया था, जो आज पोएट्री में सबसे ज़्यादा यूज होता है। सबसे पहले शायद शेक्सपियर ने इसका यूज किया था। और अपनी लाइफ टाइम में शेक्सपियर किसी भी कंट्रोवर्सी में नहीं फंसे। उनको कंट्रोवर्सी से डर लगता था। जिंदगी भर उन्हें बस तारीफ मिली, तारीफ मिली, और डेथ के बाद भी उनको बस तारीफ मिली। स्पेशली उनको तारीफ मिली रोमांटिक एज के बाद विक्टोरियन एज में। रोमांटिक्स भी उनकी बहुत तारीफ करते थे, जैसे S T Coleridge. S T Coleridge जैसे पोएट्स उनकी तारीफ करते नहीं थकते थे। कीट्स तो अपनी डेस्क के पास में माना जाता है शेक्सपियर की फोटो रखते थे, एक पोर्ट्रेट रखते थे। और क्योंकि विक्टोरियंस बहुत ज़्यादा शेक्सपियर शेक्सपियर करते थे, तो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने 1901 में एक टर्म को कॉइन आउट किया जिसका नाम था बार्डोलेटरी। यहाँ पर ध्यान देना दोस्तों, बार्डोलेटरी एक टर्म है जिसको कॉइन आउट किया था जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने, ये बताने के लिए, ये समझाने के लिए कि शेक्सपियर के अलावा विक्टोरियंस को कुछ और दिखता नहीं है। शेक्सपियर के लिए जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने लिखा है, there is no eminent writer whom I can despise so entirely as I despise Shakespeare when I measure mind against him. And में उन्होंने लिखा है सो मच फॉर बार्डोलेटरी। तो ये बार्डोलेटरी टर्म किसने कॉइन आउट की थी? जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने शेक्सपियर के लिए। 1592 में रॉबर्ट ग्रीन ने पहली बार जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स बोलकर शेक्सपियर को क्रिटिसाइज किया था और कहा था कि शेक्सपियर क्रिस्टोफर मार्लो जैसे अपने कंटेम्प्ररीज की तरह यूनिवर्सिटी एजुकेटेड नहीं है। और उन्हीं के कंटेम्प्ररी बेन जॉनसन ने पहली बार उनको soul of the age, applause, delight, wonder of our age कहकर उनकी तारीफ की थी। और उनका जो प्ले था हैमलेट, वो एक बहुत ही फेमस स्कैंडिनेवियन फिगर था जिसका नाम था, एक लेजेंड था जिसका नाम था एमलेथ, उसकी कहानी है। और सैमुअल जॉनसन का नाम तो आप सभी ने सुना होगा। सैमुअल जॉनसन ने जो अपनी डिक्शनरी ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज को लिखा था, उसमें सबसे ज़्यादा कोटेशंस शेक्सपियर की ही थी। और दोस्तों, शेक्सपियर ने इंग्लिश लैंग्वेज को बहुत सारे वर्ड्स दिए हैं, लगभग सत्रह हज़ार से उनतीस हज़ार वर्ड्स माना जाता है शेक्सपियर ने दिए हैं। लेकिन ये भी माना जाता है कि शेक्सपियर जाते जाते अपनी वाइफ को अपनी प्रॉपर्टी में एक बेड देकर गए थे।
दोस्तों, Preface to Shakespeare में डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने शेक्सपियर के प्लेज का क्रिटिसिज्म किया है। ये एक ऐसे टाइप का मान लो कोई ऐसे है जिसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला पार्ट है शेक्सपियर जेन्युइन नेचर एक्सीलेंसी, दूसरा है शेक्सपियर्स फॉल्ट्स और तीसरा है the three unities, time, place और एक्शन। इन तीनों के बारे में बताऊंगा। पहले तो ये वर्क पब्लिश हुआ था 1765 में। तो सबसे पहले जॉनसन बोलते हैं कि जिस टाइम पर वो थे, यानी कि ऑगस्टन एज में, उस टाइम पर लोग क्या करते थे कि ओल्ड को तो ग्लोरीफाई करते थे, ओल्ड की तो तारीफ करते थे, ओल्ड राइटर्स जो अपना वर्क लिख करके गए, जबकि कंटेम्प्रेरीज की कोई वैल्यू नहीं थी, साथ के राइटर्स की कोई वैल्यू नहीं थी। जॉनसन यहाँ पर बताते हैं कि कैसे डिसाइड किया जाए एक पीस ऑफ लिटरेचर अच्छा है या नहीं। सबसे पहले तो ये देखो कि वो लंबे टाइम के लिए रहने लायक है या नहीं। दूसरा, टाइम के साथ धीरे धीरे ग्रेजुअली उसकी पहचान बढ़ रही है या नहीं। तीसरा, दूसरे वर्क से अगर उसका कंपैरिजन किया जा रहा है तो क्या कंडीशन है उस वर्क की। ये तीन चीज़ें बताई है कि एक पीस ऑफ लिटरेचर अच्छा है या नहीं, ऐसे डिसाइड किया जाए। शुरू करता हूँ मैं Preface to Shakespeare. बहुत ही कुछ नया जानने को मिलेगा। इस वर्क में सैमुअल जॉनसन ने शेक्सपियर के प्लेज का एनालिसिस किया है, उनकी क्वालिटीज़ भी बताई है और डिफेक्ट्स भी। इनका किया हुआ क्रिटिसिज्म बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों मॉडर्न क्रिटिसिज्म के लिए। तो कुछ मानते हैं जॉनसन ने इस वर्क का क्रिटिसिज्म करते हुए प्रेजुडिस रखा है, लेकिन सच तो ये है कि एटीन सेंचुरी में इससे बेहतर लिटरेरी क्रिटिसिज्म पर कोई वर्क नहीं रहा दोस्तों, क्योंकि इसको लिखने से पहले डॉक्टर साहब ने नौ साल लगा दिए शेक्सपियर के वर्क्स को ठीक से पढ़ने में और इस वर्क को प्रोड्यूस करने में। उन्होंने ऐसा जजमेंट दिया इस वर्क के अंदर कि शेक्सपियर को सारे यूरोपियन राइटर्स में सबसे ऊपर चढ़ा दिया। अब वो इस वर्क में बोलते हैं शेक्सपियर के प्लेज प्रैक्टिकल नॉलेज का खजाना है, उसमें लाइफ की फिलोसॉफी मिलती है। इनमें सिर्फ एक पैशन नहीं होता, सिर्फ लव का पैशन नहीं होता, बल्कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पैशंस होते हैं, जैसे लस्ट, एंगर, प्राइड वगैरह वगैरह। तो इसलिए जॉनसन बोलते हैं, नोट कर लेना कि शेक्सपियर के प्लेज मिरर ऑफ लाइफ, जिंदगी का आईना होते थे। अब क्या होता है कि आज हमारी एज में कोई राइटर होगा तो हम उसे इतना पसंद नहीं करेंगे, लेकिन पुराने राइटर को हम लोग ग्लोरीफाई करेंगे, उसको जीनियस कहेंगे। तो शेक्सपियर के टाइम पर भी कुछ ऐसा ही था कि उनके कंटेम्प्रेरी राइटर्स उनको पसंद नहीं करते थे, क्योंकि उन्होंने ट्रेजेडी और कॉमेडी को मिक्स करके ट्रेजिक कॉमेडी बना दिया था। और ये चीज़ फॉल्ट मानी जाती थी उस वक्त, क्योंकि उस वक्त माना जाता था क्लासिकल रूल्स के हिसाब से ट्रेजेडी और कॉमेडी को सेपरेट रखो, लेकिन जॉनसन ने इसमें शेक्सपियर को डिफेंड किया है कि अच्छा ही किया शेक्सपियर ने दोनों को मिक्स कर दिया, क्योंकि रियल लाइफ में भी ऐसा तो नहीं होता कि सिर्फ हमारे साथ बुरी ही बुरी चीज़ें हो रही हो या फिर सिर्फ अच्छी अच्छी चीज़ें होती हो, तो दोनों चीज़ों का मिक्सचर होती है लाइफ, जॉय, सॉरो, टीयर्स और स्माइल्स, गुड और इविल, दोनों का मिक्सचर होती है ज़िंदगी। भले ही ये चीज़ क्लासिकल रूल्स के खिलाफ है, लेकिन ट्रेजिक कॉमेडी करके शेक्सपियर ने रियल लाइफ के बहुत करीब ला दिया था अपने प्लेस को। तो उनके प्लेज हमें ट्रेजेडी के इंस्ट्रक्शंस और कॉमेडी के प्लेजर्स दोनों देते हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि शेक्सपियर ने ट्रेजिक कॉमेडी का यूज़ किया तो यहाँ पर किसी तरह से ट्रेजेडी की पावर कमज़ोर हो गई कि ट्रेजिक कॉमिक प्लेज के अंदर कॉमेडी कहीं भी ट्रेजेडी के पैशन की प्रोग्रेस को बीच में इंटरप्ट नहीं करती।
इसलिए इनफैक्ट शेक्सपियर खुद जानते थे कि प्लेजर बहुत सारी वैरायटीज़ में मिलना चाहिए। सिर्फ मेलांकली और तकलीफ मिलती रहे ये चीज़ प्लीजिंग नहीं होती। उनके पास ये पावर थी, वो अच्छे से जानते थे कि कैसे लोगों को रुलाते रुलाते हंसाना है। बात की जाए कॉमेडी की, तो कॉमेडी के तो शेक्सपियर जीनियस थे, क्योंकि उनके प्लेज में कॉमेडी नेचुरली ही आती थी। लगता है कि कॉमिक सीन्स लिखने में उनको ज़्यादा हार्डवर्क नहीं करना पड़ता था, और ये कॉमेडी सीन्स टाइम के साथ ड्यूरेबल थे। टाइम के साथ इनकी पॉपुलैरिटी पर कोई भी खास असर नहीं पड़ा। और कॉमिक सीन्स की लैंग्वेज जो होती थी वो भी रियल लाइफ वाली होती थी, ज़्यादा उसको रिफाइन करके नहीं लिखते थे, इसलिए अब तक वो पुराने नहीं हुए हैं। हाँ, ट्रेजेडीज़ को लिखने में उनको टॉयल करना पड़ता होगा, स्टडी करनी पड़ती होगी, तो ट्रेजेडीज़ में तो स्किल्स लगाते थे और कॉमेडी नेचुरली आती थी। अभी यहाँ मैं शेक्सपियर के फॉल्ट्स की भी बात करूँगा, लेकिन पहले बात करते हैं जॉनसन ने शेक्सपियर के यूज़ ऑफ यूनिटीज़ को डिफेंड किया है। यूज़ ऑफ यूनिटीज़ कैसे? क्लासिकल रूल्स क्या बोलते हैं एरिस्टोटल के कि टाइम, प्लेस और एक्शन की यूनिटी होनी चाहिए। लेकिन शेक्सपियर की जो हिस्ट्रीज थी, गौर से सुनना, यहाँ पे जॉनसन क्या बोलते हैं कि शेक्सपियर की जो हिस्ट्रीज थी वो ना तो ट्रेजेडी थी ना कॉमेडी थी, इसलिए उसमें शेक्सपियर को क्लासिकल रूल्स को फॉलो करने की ज़रूरत क्या थी यूनिटीज़ को। इसमें भी टाइम, प्लेस और एक्शन को फॉलो करो, क्योंकि हिस्ट्री तो हिस्ट्री होती है। तो हिस्ट्री प्लेस के अंदर कहाँ से वो टाइम, प्लेस और एक्शन की यूनिटी को फॉलो करते? उनको इन हिस्ट्री प्लेस के अंदर बस कंसिस्टेंसी और नेचुरलनेस को मेंटेन करना था अपने कैरेक्टर्स में, जो उन्होंने बड़े अच्छे से किया है। बाकी हिस्ट्रीज़ के अलावा दूसरे वर्क्स की अगर बात की जाए तो वहाँ पर भले ही टाइम और प्लेस को ढंग से मेंटेन नहीं किया हो, लेकिन एक्शन की यूनिटी अच्छे से मेंटेन की है। वो एक्शन की यूनिटी पर ज़्यादा ध्यान देते थे, लेकिन टाइम और प्लेस की यूनिटीज़ पर शेक्सपियर ने ध्यान नहीं दिया। लेकिन ऐसा माना जाता था कि टाइम और प्लेस की यूनिटी को फॉलो करने से ड्रामा में विश्वास बना रहता है। लेकिन जॉनसन यहाँ पर बोलते हैं कि ऑडियंस अच्छे से ये बात जानती है कि फिक्शन कभी भी रियल नहीं बन सकता। ड्रामा देखने वाले तो कुछ भी इमेजिन कर सकते हैं। ड्रामा एक डिल्यूजन होता है और डिल्यूजन की कोई लिमिट्स नहीं होती, उसमें कुछ भी हो सकता है। ये बात कहीं भी गलत नहीं है कि शेक्सपियर अपने एक्शन को किसी भी जगह दिखा रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि कैरेक्टर अगर डर रहा है तो चारों तरफ डर वाला माहौल क्रिएट करना ज़रूरी है। जैसे बिजली कड़क रही है ऐसा माहौल बनाना ज़रूरी है। डर तो कहीं भी लग सकता है कैसे भी। तो शेक्सपियर फोकस करते थे कि एक्शन के इवेंट्स एक दूसरे से कनेक्टेड हो। आगे जॉनसन बोलते हैं ड्रामा हमको आगे लेकर के जाता है, इसलिए नहीं कि जो सब ये जो सब हो रहा है वो सब रियल है, ड्रामा में जो कुछ भी हो रहा है वो रियल है, बल्कि इसलिए कि ऑडियंस भी ये फील कर सके कि ये ड्रामा में जो कुछ भी हो रहा है वो हमारे साथ भी हो सकता है। जैसे एक फिल्म है बागबान, वो बड़ी डेंजरस फिल्म है। इसलिए जॉनसन बोलते हैं कि ड्रामा में यूनिटी ऑफ एक्शन हो ये सफिशिएंट है, ज़रूरी नहीं है टाइम और प्लेस की यूनिटी भी हो, क्योंकि ये झूठी अजम्पशंस को बढ़ावा देती है। ये अच्छा हुआ कि शेक्सपियर ने उन पर ध्यान नहीं दिया। अब जॉनसन शेक्सपियर के कुछ फॉल्ट्स भी गिनवाते हैं। अब दोस्तों इनको ढंग से सुनना, इनको मैं ढंग से डिस्कस करने जा रहा हूँ। सबसे पहला तो शेक्सपियर कभी भी मॉरल पर्पस के लिए नहीं लिखते थे, उनका मकसद होता था ऑडियंस को मजा देना बजाय कुछ सिखाने के, और ये उनके प्लेस के साथ पोएटिक जस्टिस नहीं हुआ। ये एक फॉल्ट है जिसके लिए उनको उनकी ही एज में शायद क्रिटिसाइज जरूर किया गया होगा। जैसे आपने शेक्सपियर का एक प्ले पढ़ा होगा मर्चेंट ऑफ वेनिस, उसके अंदर पोर्शिया जब आदमी का भेष बदलकर एक लॉयर बनकर कोर्ट में जाती है ट्रायल अटेंड करने, तो उस टाइम पर ये चीज़ मॉरली एक्सेप्टेड नहीं थी।
कि उस टाइम पर वुमेन ऐसा कुछ कर दे, लेकिन शेक्सपियर ने इसके पीछे कोई भी अपना मॉरल पर्पस नहीं छोड़ा। और अगर मान लो उस वक्त अगर कोर्ट में उसको कोई पहचान लेता तो पूरा प्लॉट खराब हो जाता। दूसरी गलती, वो अपने प्लॉट को बड़ा लूजली डिज़ाइन करते थे, कभी भी प्लॉट को इम्प्रूव करने की कोशिश नहीं करते थे। गलती हो गई तो हो गई, उसको सुधारना नहीं है। जैसे मर्चेंट ऑफ वेनिस में एक कमी आपने नोटिस की होगी, नहीं की होगी, एंटोनियो शाइलॉक से क्या कहकर पैसे उधार दिलवाता है कि मेरे जहाज़ समुद्र में यहाँ वहाँ फैले हुए हैं, जैसे ही वो वापस आ जाएंगे तो मैं तुमको तुम्हारा पैसा वापस कर दूंगा। लेकिन क्या पता क्या खबर आती है कि इसके जहाज़ डूब गए। अब यहाँ वहाँ जहाज़ फैले हुए हैं तो सारे जहाज़ क्या एक साथ डूब गए, एक साथ खो गए, या एक साथ ही नहीं लौटे सारे के सारे? तो ये चीज़ एक गलती है। और एक बात ये कि शेक्सपियर ने इजिप्ट, इटली, डेनमार्क इन सब कंट्रीज़ के बारे में, इन सब के कैरेक्टर्स के बारे में बताया है, लेकिन इनके कैरेक्टर्स से उनको देखने से ऐसा लगता नहीं है, कोई डिफरेंस नज़र नहीं आता कि बंदा इटली से है तो लगे भी, बस नाम ही होता था इटालियन, नेचर इंग्लिश वाला ही होता था उसका भी। प्ले की स्पीच कभी कभार बहुत ही कोल्ड और वीक हो जाती थी। ये पंस का यूज़ बहुत करते थे। पंस के लिए ये रीज़न और ट्रुथ से भी सेक्रीफाइस कर देते थे। जैसे किंग लियर के अंदर किंग और फूल साथ में थे, लेकिन वो साथ में रहने के बावजूद ऐसे लगता है किंग तो कभी फूल की लैंग्वेज बोल रहा है और फूल कभी किंग की लैंग्वेज बोल रहा है। अब पता नहीं क्यों, क्या रीज़न था कि शेक्सपियर को ये आदत थी, वो लोअर कैरेक्टर से हमेशा, एक लोअर कैरेक्टर था उससे नोबल लैंग्वेज बुलवाते थे। दूसरा, वो अपनी स्पीच को थोड़ा सा इफेक्टिव बना सकते थे। कैसे? कि वो अपने वर्क्स के अंदर ग्रीक और इटालियन कल्चर्स के, क्लासिकल कल्चर्स के रेफरेंस ज़रूर उठाते थे, लेकिन वो ऐसे क्लासिकल रेफरेंस ये सोचकर उठाते थे कि इससे स्पीच स्ट्रांग हो जाएगी। जैसे मर्चेंट ऑफ वेनिस में पोर्शिया शाइलॉक से बोलती है कि ठीक है, तुम एंटोनियो का एक पाउंड मांस काट लो, लेकिन एक भी बूंद खून की बहाए बिना। तो अब मैं जहाँ तक जानता हूँ ये प्ले का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, लेकिन शेक्सपियर ने इसको सिर्फ एक सिंगल लाइन में ख़त्म कर दिया। इसलिए ये चीज़ पावरलेस, अनसरप्राइजिंग और कोल्ड सी लगती है। स्पीच को थोड़ा बड़ा करके इफेक्टिव बनाया जा सकता था। और एक दो फॉल्ट ये कि प्लॉट को थोड़ा लंबा खींचते थे। जैसे हैमलेट के अंदर वो अपने चाचा को मारने से हिचकिचाता है हैमलेट, तो एक दो एक्ट के अंदर तो ये चीज़ सही लगती है, लेकिन उसके बाद उबाऊ लगने लगती है चीज़। मर्चेंट ऑफ वेनिस में भी तीन तीन लड़के पोर्शिया को देखने आते हैं, अब वो एक लड़के से भी काम चल सकता था। कॉमेडीज़ के अंदर जोक्स अक्सर कभी कभार मनमाने तरीके से गंदे भी हो जाते थे, और वो इस टाइप के नरेशन में कुछ अजीब बातें बहुत ही ज़्यादा हाईलाइट करके दिखाते थे। कभी कभी नरेशन उबाऊ टाइप का भी हो जाता था। यार ये सब फॉल्ट्स गिनवाने के बाद में डॉक्टर सैमुअल जॉनसन उनके मेरिट्स की बात करते हैं, क्वालिटीज़ की। एक सबसे बड़ी अच्छी चीज़ शेक्सपियर ने ब्लैंक वर्ड्स को परफेक्ट कर दिया, इसमें फ्लेक्सिबिलिटी लाकर, और ऐसा करके ये इसे प्रोज वाली लैंग्वेज के करीब ले आए। दोस्तों, विलियम शेक्सपियर या फिर बार्ड, जो लोग इनको बोलते हैं बार्ड ऑफ एवन, इनको हमने अपनी क्लासरूम्स में, टेलीविजन्स में, थिएटर्स में, सिनेमा में इनके बारे में कहीं ना कहीं सुना होगा, जो अपने ड्रामास के थ्रू हमसे बातें करते हैं। शेक्सपियर उनके थ्रू सोसाइटी और कल्चर पर कमेंट करते हैं। आज भी एक्टर्स रेगुलरली मॉडर्न स्टेजेस पर, स्क्रीन्स पर इनके प्लेस को परफॉर्म करते हैं। फॉर एग्जाम्पल नाइनटीन नाइन्टीज़ में Romeo Juliet, Hamlet, Othello, Midsummer Night's Dream, और भी इनके वर्क्स हैं जिनके सिनेमैटिक वर्जन्स रिलीज़ हुए हैं। इन एडिशन इनके प्लेज की पॉपुलैरिटी इनके अलावा दूसरे प्ले राइट्स ने बढ़ाई है। कैसे? जैसे इनके प्लेज को मॉडर्नाइज तरीके से उन्होंने मॉडिफाई किया और अपने हिसाब से लिखा, जैसे जॉन ड्राइडन ने इनके वर्क को मॉडिफाई करके ऑल फॉर लव को लिखा, तो उन्हीं के प्लेज को पॉपुलर किया है दूसरे प्ले राइट्स ने। वो प्ले राइट्स बाकी के लोग इमेजिन करते हैं कि इनके कैरेक्टर्स के साथ आगे क्या हुआ होगा और इनके वर्क्स को फिर से लिखते हैं दोबारा। इतना सब होने के बावजूद इनके बारे में बहुत सारी चीज़ें सस्पेंस भी है दोस्तों। इनके वर्क्स इतनी सारी वैरायटी में इतने लोग इनको कॉपी करते थे, इसके बावजूद बहुत सारी चीज़ें इनके बारे में सस्पेंस है। मतलब ये नहीं पता कि इतने सारी वैरायटी में इन्होंने जो प्लेज लिखे हैं वो अकेले लिखे हैं या दूसरे प्ले राइट्स के साथ मिलकर लिखे हैं, या फिर दूसरे प्ले राइट्स ने लिखे हैं, इन्होंने सिर्फ अपना नाम यूज़ किया है, फिर इनके कौन से प्ले का वर्जन सिर्फ पढ़ने के लिए था और कौन सा परफॉर्म करने के लिए था। तो मॉडर्न स्कॉलर्स का एक ग्रुप है दोस्तों, एंटी स्ट्रैटफोर्डियन। वो लोग शेक्सपियर की ऑथरशिप को मानते ही नहीं है। ये ग्रुप तो शेक्सपियर की ऑथरशिप को मानता ही नहीं है, बल्कि ये ग्रुप तो शेक्सपियर को ही नहीं मानता था कि शेक्सपियर जैसा आदमी कभी एग्जिस्ट करता था, और अगर करता था तो ये सारे प्लेज जो हम, जिसकी ऑथरशिप हम शेक्सपियर को देते हैं, तो ये उसने नहीं लिखे। सर फ्रांसिस बेकन और क्वीन एलिजाबेथ जैसे हिस्टोरिकल फिगर्स थे जिन्होंने उसका नाम यूज़ किया उसको पॉपुलर करने के लिए, शेक्सपियर जैसे नाम को अमर बनाने के लिए। अब फैमिली लाइफ की बात करते हैं तो दोस्तों स्कॉलर्स को शेक्सपियर की एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ तक पता नहीं है। हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स के हिसाब से इनके पेरेंट्स मैरी और जॉन शेक्सपियर ने ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल 1564 में स्ट्रेटफोर्ड अपन एवन में इनको बैप्टाइज किया था। ये बैप्टाइज क्या होता है, जब बच्चों का जन्म होता है तो उसके कुछ ही दिनों के बाद में उनको बैप्टाइज किया जाता है। तो इसलिए स्कॉलर्स मानते हैं कि ट्वेंटी सिक्स को अगर इनको बैप्टाइज किया गया था तो ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल को इनका जन्म हुआ होगा, हुआ होगा, एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ नहीं मालूम, इसलिए कहते हैं कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल इनकी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ नहीं है। और एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल को ही बावन साल की एज में इनकी डेथ हुई थी। जिस दिन इनका जन्म हुआ था उसी दिन इनकी डेथ मानी जाती है। इनके फादर पहले स्नेटिफील्ड नाम की जगह पर रहते थे, फिर इनकी माँ से शादी करके वो 1552 में स्ट्रेटफोर्ड आ गए और एक ग्लव मेकर का काम करते थे, एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स के डीलर थे। और इनको अपने लाइफ टाइम में अलग अलग पोस्ट मिली, बहुत ही बड़ी बड़ी पोस्ट मिली शुरुआती लाइफ टाइम में। लेकिन एक टाइम ऐसा भी आया जब इनको बहुत सारी फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज हो गई, बहुत सारे इन पर फाइन्स लगे और इनसे इनकी सीट भी छीन ली गई। ये सब का रीज़न ही इनकी सीट छीन लेना रहा। फिर स्कॉलर्स ऐसा भी मानते हैं कि शेक्सपियर के फादर के साथ रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन की वजह से ऐसा सब कुछ हुआ, रिलीजियस भेदभाव, क्योंकि ये कैथोलिसिज्म को मानते थे और उस वक्त इस रिलीजन को फॉलो करना इलीगल था इंग्लैंड में। जबकि दूसरे स्कॉलर्स क्या मानते हैं कि ऐसा नहीं है, क्योंकि और भी कैथोलिक और रेडिकल प्यूरिटन धर्म को फॉलो करने वाले हाई पोस्ट पर थे, तो उनको क्यों नहीं हटाया गया, शेक्सपियर के फादर के साथ ही क्यों भेदभाव किया गया। लेकिन फिर भी शेक्सपियर के फादर जॉन शेक्सपियर को अपने लाइफ के एंड के टाइम पर इनकी फैमिली को वही रेपुटेशन वापस मिल गई थी और ये सब हुआ था इनके बेटे विलियम शेक्सपियर की रिक्वेस्ट पर, क्योंकि उस वक्त तक इनकी लाइफ के एंड के टाइम पर शेक्सपियर लंदन के एक सक्सेसफुल ड्रामेटिस्ट बन चुके थे तो कम से कम लड़के ने 1601 में अपने फादर की डेथ से पहले इज्जत और सीट वापस दिलवा दी। खैर, फैमिली के वही पहले वाले स्टेटस, वही रेपुटेशन को वापस दिलवा दिया। अब इनके बच, बचपन और एजुकेशन की बात करते हैं। इनकी एजुकेशन के बारे में जितनी भी बातें हम जानते हैं सब स्पेकुलेटिव है, मतलब काल्पनिक है, क्योंकि इनकी एजुकेशन के कोई लीगल रिकॉर्ड्स मिलते नहीं हैं, क्योंकि उस टाइम पर इतने लीगल रिकॉर्ड्स रखे नहीं जाते थे। और माना जाता है कि इन्होंने किंग्स न्यू स्कूल ज्वाइन किया था, जिसे ऑक्सफोर्ड के रेप्यूटेड ग्रेजुएट्स चलाते थे, जिनकी अच्छी खासी इज्जत थी, वो ग्रेजुएट्स इसको चलाते थे। और पिटी स्कूल में ये गए थे चार से पाँच साल की एज में, फिर दो साल बाद ये गए थे ग्रामर स्कूल में, ग्रामर स्कूल में ट्रांसफ़र हो गए थे। वहीं पर दोस्तों इन्होंने ग्रामर स्कूल में लैटिन सीखी थी और रोमन ऑथर्स जैसे ऑविड और हॉरेस, इन सबको पढ़ना शुरू किया था। और इन्हीं ऑथर्स का इन्फ्लुएंस आप इनके वर्क्स में देख सकते हो आज। अब ग्रामर स्कूल ख़त्म होते होते इन्होंने थोड़ी सी कमांड ग्रीक लैंग्वेज पर भी पा ली थी। अब थोड़ी सी कमांड पाई थी, इसलिए इनके पढ़े लिखे दोस्त बेन जॉनसन ने कहा है कि Shakespeare knew small Latin and less Greek. इसका मतलब ये नहीं है कि जॉनसन यहाँ पर बोल रहे हैं कि शेक्सपियर कम पढ़े लिखे हैं, बस यही कह रहे हैं कि शेक्सपियर ने कभी अगर यूनिवर्सिटी की एजुकेशन ली होती, क्योंकि कहा जाता है कि शेक्सपियर के पास यूनिवर्सिटी की नॉलेज नहीं थी, उन्होंने यूनिवर्सिटी अटेंड नहीं की थी, कि जहाँ पर उनको शायद लैटिन और ग्रीक के बारे में ज़्यादा जानकारी मिल सकती थी। अब टाइम टाइम की बात है, जैसे आज हमारे यहाँ पर लोग सोचते हैं कि अगर मैं इंग्लिश सीख जाऊँ, इंग्लिश बोलना आ जाए तो पढ़ा लिखा हो जाऊँगा, वैसे उस टाइम पर वहाँ पर लैटिन और ग्रीक लैंग्वेज सीखना एजुकेशन होती थी। टाइम बदल गया, आगे चल कर के साइंस और टेक्नोलॉजी एजुकेशन होने लगी, शायद आने वाले टाइम में कुछ और ही एजुकेशन होगी। तो एजुकेशन का भी मतलब बदलता रहता है। तो उस टाइम पर लैंग्वेज सीखना, क्योंकि लैंग्वेज जो पढ़ सकता था लैटिन और ग्रीक लैंग्वेज, तो वो एजुकेटेड था। अब शादी की बात की जाए तो शेक्सपियर जब एडल्ट हुए तो उस वक्त तक हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स और डॉक्यूमेंट्स रखना बढ़ गया था। पहले नहीं रखे जाते थे हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स और डॉक्यूमेंट्स वगैरह। तो नवंबर 1582 में जब ये 18 साल की एज में थे तो इन्होंने शादी कर ली 26 साल की एक लड़की एन हैथवे से, जो कि पास ही के एक गांव से थी, शॉटरी से। अब एज में इतना डिफरेंस था, लेकिन शादी का रीज़न ये था कि इनकी वाइफ एन हैथवे इनसे पहले से ही प्रेग्नेंट थी, तो इमीडिएटली इन लोगों ने शादी कर ली। इनकी शादी के छः महीने बाद इनकी बेटी हुई सुजैना, मई 1583 में। इसके दो साल बाद फरवरी 1585 में शेक्सपियर के दो जुड़वा भाई बहन होते हैं, मतलब शेक्सपियर के बच्चे भाई बहन हुए, एक लड़का एक लड़की। एक का नाम था हैमनेट जो कि लड़का था, और दूसरी थी जुडिथ। लेकिन हैमनेट की 11 साल की छोटी सी एज में डेथ हो गई जब शेक्सपियर अपनी फैमिली से दूर लंदन में रह रहे थे। अब इनके इन दोनों बच्चों के होने के सात साल बाद के रिकॉर्ड शेक्सपियर की लाइफ के किसी को नहीं पता। इनको साइलेंट ईयर्स बोला जाता है, जिसके बारे में किसी को नहीं पता। इसी टाइम पर इसी बीच में वो लंदन गए होंगे, थिएटर्स के लिए उन्होंने काम किया होगा 21 से 28 साल की उम्र के बीच में। ये शायद उनकी स्ट्रगल के साल रहे होंगे। कुछ कहते हैं कि ये एक स्कूल मास्टर के असिस्टेंट बन गए थे और फिर लंदन में एक्टिंग करने लगे।
और अब इन सात सालों के बाद में शेक्सपियर का नाम 1592 में सामने आता है। ये नाम कौन सामने लाता है? यूनिवर्सिटी विट्स में एक बंदा रॉबर्ट ग्रीन, जिसके बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। रॉबर्ट ग्रीन जब उस वक्त शेक्सपियर एक उभरते हुए एक्टर और प्लेराइट थे, बढ़ते हुए प्लेराइट थे, अच्छे एक्टर बन चुके थे लंदन के स्टेज में, तो रॉबर्ट ग्रीन खुद तो एक बहुत सक्सेसफुल प्लेराइट नहीं थे। उन्होंने यूनिवर्सिटी विट्स में बाकी प्लेराइट्स को शेक्सपियर के लिए वार्निंग दे दी थी, एक अपस्टार्ट क्रो बोलकर, एक ऐसा कौवा जिसने अभी अभी अपनी उड़ान शुरू की है और ये हमारे खूबसूरत पंख लगाकर उड़ रहा है और इतना अच्छे से ब्लैंक वर्ड्स को यूज़ कर रहा है प्लेज लिखने में, और हम जैसे स्कॉलर्स ही ये चीज़ कर सकते हैं। और इनको बोला था, और शेक्सपियर को इन्होंने बोला था jack of all trades master of none. ये एक दोस्तों फिगर ऑफ स्पीच है। ये ऐसे आदमी के लिए यूज़ की जाती है जो हर एक चीज़ में अपना हाथ आजमाता है बजाय किसी एक चीज़ पर फोकस करने के। दूसरी भाषा में कहें तो थोड़ी थोड़ी नॉलेज सब चीज़ों की लेता है, मतलब चीज़ों को ठीक ठाक कर सकता है, लेकिन किसी एक चीज़ की परफेक्ट डीपली नॉलेज नहीं होती उसको। तो ये चीज़ jack of all trades master of none ये यूज़ किया था शेक्सपियर के लिए रॉबर्ट ग्रीन ने। ये पूरी स्टेटमेंट है रॉबर्ट ग्रीन ने जो दी थी, ये बताने के लिए कि जिनको यूनिवर्सिटी की एजुकेशन नहीं मिली होती ऐसे लोग जैसे कि शेक्सपियर, वो यूनिवर्सिटी विट्स के ग्रेट ड्रामेटिस्ट की बराबरी करते हैं तो क्या होता है। फिर बाद में शेक्सपियर का हिस्ट्री प्ले हेनरी जब सक्सेसफुल हो गया तो उस वक्त रॉबर्ट ग्रीन के पब्लिशर थे उस टाइम पर, उन्होंने शेक्सपियर से माफ़ी मांगी कि कंटेम्प्रेरीज को भड़काने का और ज़्यादा काम किया था इनकी पोइट्री राइटिंग ने। पोइट्री भी इनकी ठीक ठाक फेमस थी खैर। फिर 1593 में अगले ही साल गवर्नमेंट ने पूरे लंदन के थिएटर्स को बंद करवा दिया क्योंकि प्लेग फैल रहा था। और इस टाइम पर ये प्लेग क्यों फैला बार बार ये भी बताऊंगा मैं आपको। इस टाइम पर पब्लिकेशन हिस्ट्री के अकॉर्डिंग शेक्सपियर ने अपनी नैरेटिव पोएम्स को लिखा था जिस वक्त ये, अ, प्लेग फैला था यहाँ पर लंदन में और लंदन के थिएटर्स को बंद करवा दिया गया था। उस टाइम पर दो नैरेटिव पोएम्स वीनस अडोनाइस और रेप ऑफ ल्यूक्रेसी को लिखा था, जो कि शेक्सपियर की फ्रेंड एच डब्ल्यू को डेडिकेशन थे। इसके बाद 1594 में थिएटर्स रीओपन होते हैं तो इस वक्त शेक्सपियर ने लॉर्ड चैम्बरलेन्स मैन को ज्वाइन कर लिया था। ये एक ड्रामा कंपनी थी। अब इन्होंने अपने शुरुआती करियर में ज़्यादातर हिस्ट्री प्लेज को लिखा और रोमांटिक कॉमेडीज़ को। तो शुरुआती पीरियड्स में हिस्ट्री लिखकर ये सक्सेसफुल हो गए थे क्योंकि इन्होंने टाइमिंग पर हिस्ट्री लिखी थी जो कि इनके सक्सेस का रीज़न बनी। और इनके लिखने का स्टाइल भी काफ़ी अच्छा था। फिर 1597 आते आते ये इतने लायक तो हो गए थे कि ये खुद का अपना बड़ा सा घर खरीद सकें स्ट्रेटफोर्ड में और अपनी फैमिली को कुछ दे भी सकते थे। लेकिन 1597 में ही लॉर्ड चैम्बरलेन्स मैन, ये जो कंपनी का प्ले हाउस था जिसमें ये प्ले परफॉर्म करते थे, उसका लीज ख़त्म हो गया था। उसकी लीज ख़त्म हो गई थी, मतलब जो पट्टा इन्होंने लिया था उस जगह का वो ख़त्म हो गया था और उस जगह के मालिक ने उस लीज को रिन्यू करने से मना कर दिया था।
और उस वक्त इस कंपनी ने अलग अलग दूसरे प्ले हाउस में जाकर अपने प्लेज को परफॉर्म किया। दूसरे के प्लेज को भी परफॉर्म करने लगे, क्योंकि इस वक्त तक इनके पास अपना प्ले हाउस नहीं था। जब तक कि 1599 में शेक्सपियर ने पार्टनरशिप में फेमस ग्लोब थिएटर नहीं खोल लिया। ये ग्लोब थिएटर में बाद में आग लग गई थी दोस्तों। ये एक ओपन एयर थिएटर था, टेम्स रिवर के किनारे पर ओपन हुआ था। मैंने शेक्सपियर को पार्टनर इसलिए बोला क्योंकि शेक्सपियर भी इसके बहुत बड़े इन्वेस्टर थे और ये अब एक कंपनी मैन बन गए थे, एक ड्रामेटिस्ट से एक कंपनी मैन बन गए थे और ये नया स्टेटस उनको मिल गया था और थिएटर की प्रॉफिट में अब इनको हिस्सा मिलता था, बजाय इसके कि ये अपने प्लेज लिखने से पैसे कमाए सिर्फ। दोस्तों ध्यान रखना, उस टाइम पर यहाँ पर छोटी सी बात याद रखना कि उस टाइम पर पब्लिशर्स ने क्वार्टोज को पब्लिश करवाना शुरू कर दिया था। ये क्वार्टोज क्या होते थे? छोटी छोटी बुक्स होती थी, लेकिन ये एविडेंस कहीं भी नहीं मिलता कि शेक्सपियर ने अपने किसी भी टाइप के पब्लिकेशन में पार्टिसिपेट किया हो। मतलब वो बस ड्रामा लिखते थे, परफॉर्म करवाते थे, पब्लिकेशन में उनका कोई हाथ नहीं था। और इनकी डेथ के सात साल बाद एक्टिंग कंपनी के कुछ मेंबर्स ने इनके वर्क्स को कलेक्ट किया और पब्लिश करवाया इनके फर्स्ट फोलियो में। इन्होंने खुद ने कभी नहीं सोचा था कि इनके वर्क्स की बुक्स बनेगी और स्कूलों में पढ़ाई जाएगी, सिर्फ इन्हीं की कंट्री के स्कूल्स में नहीं बल्कि पूरी दुनिया की स्कूल्स में, कभी नहीं सोचा था। और तो और उस एक्टिंग कंपनी के प्रिंटिंग इन्वेस्टर जिसने शेक्सपियर के प्लेस के सारे राइट्स को खरीद लिया था, उसने भी कभी नहीं सोचा होगा। अब 1600 के बाद का टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है इनकी लाइफ का। 1599 में जूलियस सीजर को परफॉर्म करवाया, फिर उसके बाद 1600 से 1601 के बीच में हैमलेट, 1603 में एलिजाबेथ की डेथ, फिर Lord Chamberlain's man company King's Man बन गई किंग जेम्स फर्स्ट के अंडर आकर, फिर 1603 से 1604 के बीच में ऑथेलो, फिर 1605 से 1606 के बीच में किंगलियर, फिर 1606 में ही एंटोनी एंड क्लियोपेट्रा, फिर 1606 में ही मैकबेथ। इतने सारे ग्रेट वर्क्स भी लिख दिए और इतना सब कुछ हो गया। दोस्तों 1609 में इन्होंने एक इंडोर थिएटर ब्लैक फ्रायर्स में इन्वेस्ट किया। इंडोर थिएटर क्या था? ओपन एयर थिएटर तो इनका ग्लोब थिएटर था, एक और थिएटर था ब्लैक फ्रायर्स, उसमें इन्होंने इन्वेस्ट किया था, जो कि इनका सही फैसला था, जो आगे इनको काम आने वाला था। इस टाइम पर ये रोमांस और ट्रेजेडीज लिखते थे और फिर ग्लोब थिएटर में आग लग गई, जिसके बाद इनकी कंपनी ब्लैक फ्रायर्स में मूव कर गई। मतलब बाद में वही थिएटर काम आया। और फाइनल डेज में हम सबको पता है कि इन्होंने अपने कंटेम्प्रेरी राइटर जॉन फ्लेचर के साथ मिलकर कोलैबोरेट किया था, टू नोबल किंग्समैन को लिखा था। फिर 1616 में इनकी डेथ हो गई और अपने लिखे हुए वर्क्स के लिए खुद तो लापरवाह थे, लेकिन इनकी डेथ के सात साल बाद जॉन हेमिंग और हेनरी कॉन्डल नाम के दो फेलो मेंबर्स जो इनकी कंपनी में फेलो मेंबर्स थे, तो उन्होंने इनके कलेक्टेड वर्क्स को पब्लिश करवाया और ये क्लेम किया उसके प्रीफेस में, फर्स्ट फोलियो के प्रीफेस में, कि हम लोग शेक्सपियर के प्लेज का ट्रू वर्जन पब्लिश करवा रहे हैं। इससे पहले इनके 18 प्लेज के जो क्वार्टो पब्लिश हुए हैं उनके रेस्पॉन्स में, तो फर्स्ट फोलियो पब्लिश हुआ, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग बात करते हैं शेक्सपियर की लैंग्वेज की बात करते हैं। अब दोस्तों जब मैंने फर्स्ट टाइम शेक्सपियर को पढ़ा तो मेरा क्या एक्सपीरियंस था, बड़ा डिफिकल्ट लग रहा था पढ़ना, क्योंकि ये प्लेज उस टाइम पर दोस्तों अर्ली मॉडर्न लैंग्वेज में लिखे हुए हैं, जो कि आज की इंग्लिश लैंग्वेज से बहुत ही अलग है। लेकिन फिर भी इनके प्लेज में लिखी हुई लैंग्वेज बड़ी रिच है। मैंने सबसे पहले उनके यूज़ ऑफ प्रोनाउंस को नोटिस किया।
जेम्स फर्स्ट की बाइबल के वर्जन की तरह ही इनके प्रोनाउंस भी डिफरेंट टाइप के होते थे, जैसे दाओ, दी, यी, दाई। ये वर्ड्स को आपने भी नोटिस किया होगा जब आपने इनके प्लेस पढ़े होंगे। बाकी की उस टाइम की पोएम्स भी पोएम्स भी उस टाइम पर ऐसे लिखी जाती थी, दाओ मतलब यू, तुम्हारे लिए यूज़ होता था ये वर्ड। तो ये वर्ड्स आपको इनके प्लेज में बहुत मिलेंगे, थोड़ा टाइम लगेगा इन वर्ड्स की आदत बनाने में। आयम्बिक पेंटामीटर का यूज़ भी करते थे, क्योंकि ये अपने प्लेज को ब्लैंक वर्ड्स में लिखते थे तो आयम्बिक पेंटामीटर का यूज़ करते थे। जैसे टू बी और not to be, अच्छा एग्जाम्पल है आयम्बिक पेंटामीटर का। इन्हीं के प्ले हैमलेट का है ये डायलॉग। अब खास बात ये थी कि ये वर्ड्स के साथ गेम भी खेलते थे, मतलब डबल मीनिंग वर्ड्स का यूज़ करते थे, बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे, जिनको हम पंस बोलते हैं। अब ये पंस का यूज़ बहुत ही चालाकी से करते थे, जिसका सरफेस का मीनिंग तो अलग होता था और डीप मीनिंग जानना मुश्किल हो जाता था। शुरू में बहुत मुश्किल लगेंगे इन पंस को ढूंढना। अगर शेक्सपियर के प्लेज का टेक्स्ट पहली बार पढ़ने जा रहे हो तो कुछ चीज़ें जानना ज़रूरी है दोस्तों। इनकी लाइनें, इनके डायलॉग्स बोलने के लिए लिखे गए हैं, तो समझना है तो जोर जोर से पढ़ना ज़रूरी है, जिससे वो अच्छी तरह से समझ में आएंगे। दूसरा, ये लाइनें पोएटिक हैं और इसका मतलब ये है कि कंप्लीट सेंटेंस पढ़ना ज़रूरी है अगर ढंग से समझना है तो। Period to period, line to line move करना होगा। शुरू शुरू में लैंग्वेज थोड़ी टफ लगेगी, लेकिन बाद में ये लैंग्वेज समझ में आएगी, इसकी रिचनेस भी समझ में आएगी। अब ये तो हो गया इंट्रोडक्शन शेक्सपियर का। अब मैं आपको बताता हूँ कि उस टाइम पर अर्ली मॉडर्न इंग्लैंड में क्या हालात थे, social conditions, political, religious conditions. Shakespeare English Renaissance के टाइम के राइटर थे। रेनेसा का मतलब है दोस्तों, मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, rebirth, rebirth of art, science और दूसरी डेवलपमेंट्स हुई थी इसी एज में। कुल मिलाकर रीबर्थ ऑफ क्लासिकल नॉलेज। दोस्तों यहाँ पर स्कॉलर्स के दो ग्रुप हैं जिन्होंने इंग्लिश रेनेसा के अगेंस्ट अपने अपने रीजंस दिए हैं। दो ग्रुप्स मतलब दो रीजंस चैलेंज किया है। सबसे पहला ग्रुप तो ये बोलता है कि इसको रेनेसा बोलना ठीक नहीं होगा क्योंकि इस टाइम पर विमेन का कोई रोल नहीं था, विमेन का सोशल स्टेटस आदमियों से इस टाइम पर बहुत डाउन था। और दूसरे ग्रुप का ये रीज़न है कि रेनेसा को रेनेसा बोलने का मतलब ये है कि ये लोग सिविलाइज्ड हुए थे, इसी टाइम पर नॉलेज का रीबर्थ हुआ था, मतलब ये लोग सिविलाइज्ड हुए थे। इसका मतलब ये हुआ कि इससे पहले की जो एज थी वो सिविलाइज्ड नहीं थी, तो उन एजेस का अपमान करना हो गया एक तरह से। अब इसको रेनेसा मानने से इनकार कर दिया तो कुछ स्कॉलर्स ये कहते हैं इस एज को एलिजाबेथन और Jacobean age बोलना भी ठीक नहीं है। रीज़न, क्योंकि क्वीन एलिजाबेथ का टाइम और किंग जेम्स का टाइम दोनों अलग-अलग हैं, दोनों छोटी-छोटी एजेस हैं, तो इतनी बड़ी एज नहीं है ये। और शेक्सपियर दोनों के टाइम के प्ले राइट थे, एलिजाबेथ के टाइम के और जेम्स के टाइम के, तो इसको अर्ली मॉडर्न एज बोलना सही रहेगा। आज ज़्यादातर इसको अर्ली मॉडर्न एज बोला जाता है। अर्ली मॉडर्न टाइम के लोग यूनिवर्स को वैसे नहीं देखते थे दोस्तों जिस टाइम से आज हम लोग देखते हैं, क्योंकि उस वक्त डिस्कवरीज होना शुरू ही हुई थी और इतनी नॉलेज नहीं थी और लोग बदलने लगे थे। इससे पहले तो लोगों को ये भी पता नहीं था कि सोलर सिस्टम में सूरज बीच में है और बाकी प्लेनेट उसके आसपास चक्कर काट रहे हैं। और ऊपर वाले ने एक चेन सी क्रिएट कर रखी है, गॉड ने एक चेन सी क्रिएट कर रखी है जिसमें सबसे ऊपर है गॉड, उसके बाद angels, man, women, animals, plants और रॉक्स, ऐसे चेन बना रखी है। और शेक्सपियर के कंटेम्प्रेरीज मानते थे कि दुनिया में सब कुछ चार ऑब्जेक्ट से बना हुआ है, मिट्टी, हवा, पानी और आग।
रिलीजियस कॉन्टेक्स्ट की बात करें तो ये उस एज में रहते थे जहां फुल ऑफ रिलीजियस अनसर्टेनिटी थी, डिस्प्यूट था। प्रोटेस्टेंट रिफॉर्म्स जब से हुए थे, मतलब क्वीन एलिजाबेथ के टाइम से भी पहले, तो यूरोप में कैथोलिक चर्च का राज था उससे पहले, यूनिवर्सल चर्च, फिर मार्टिन लूथर और जॉन कैल्विन जैसे बुद्धिजीवियों ने चर्च की पावर को क्लेम किया करप्ट बोलकर, और फिर प्रोटेस्टेंट रिफॉर्म हुए। प्रोटेस्टेंट्स ये चाहते थे कि बाइबल पर हर आदमी की पहुंच हो। शुरू शुरू में तो बहुत सारे लोगों ने प्रोटेस्टेंट्स के इन आइडिया का विरोध किया, लेकिन फिर 1527 में हेनरी एट्थ के टाइम पर इंग्लैंड में एक रिफॉर्मेशन हुआ। उस वक्त बिना चर्च की परमिशन के हेनरी एट्थ ने अपनी वाइफ को डिवोर्स दे दिया और दूसरी शादी कर ली। तो चर्च उनसे नाराज़ हो गया, बिना चर्च की परमिशन लिए किया था। तो 1534 में पार्लियामेंट में एक एक्ट ऑफ सुप्रीमेसी आया। दोस्तों, एक्ट ऑफ सुप्रीमेसी के बारे में पहले भी कई वीडियोस में बात कर चुका हूं, लेकिन इतना लाइटली बात की थी कि समझ में नहीं आया था। ये एक्ट ऑफ सुप्रीमेसी क्या था? उसमें ये कहा गया कि हेनरी एट्थ, जो कि क्वीन एलिजाबेथ के फादर थे, वो चर्च ऑफ इंग्लैंड में सुप्रीम है। तो ये था एक्ट ऑफ सुप्रीमेसी। वो चर्च के भी सुप्रीम माने गए, लेकिन इसका बहुत विरोध हुआ यहाँ पर। दोस्तों, हेनरी एट्थ की डेथ के बाद में उनकी बेटी मैरी आई, उसकी भी डेथ हो गई। इस टाइम पर कभी प्रोटेस्टेंट भारी होते थे तो कभी कैथोलिक्स भारी होते थे। फिर 1558 में Queen Elizabeth first, daughter of Henry eighth आती हैं और इनके आने से प्रोटेस्टेंट रीस्टोर हो गए इंग्लैंड में और कैथोलिक्स दब गए एक तरह से। लेकिन फिर भी इन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा शांति कायम रखी अपने टाइम पर। कैसे? जब कैथोलिक्स दब ही गए हैं तो कैसे शांति कायम रखी? अब ये पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में मैं आपको बताऊंगा। अब एलिजाबेथ फर्स्ट खुद तो प्रोटेस्टेंट थी, ये बात हमको मालूम है, तभी प्रोटेस्टेंट्स ऊपर आ गए, लेकिन फिर भी ये खुद बीच का रास्ता पकड़ती थी कि जिससे कोई भी नाराज़ ना हो। ये रिलीजियस मामलों में बीच का रास्ता पकड़ती थी। इन्होंने कैथोलिक्स को अलाउ कर दिया कि तुम अपने धर्म की प्रैक्टिस प्राइवेट में कर सकते हो। अगर एंग्लिकन चर्च इंग्लिश थ्रोन के लिए लॉयल है तो तुम अपने धर्म की प्रैक्टिस प्राइवेट में कर सकते हो। तो उस टाइम पर प्राइवेट में प्रैक्टिस होती थी, पब्लिकली नहीं होती थी। तो एलिजाबेथ ने यहाँ पर बीच का बीच का रास्ता पकड़ा रिलीजियस मामलों में, क्योंकि रिलीजियस मामलों में बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं लोग। लेकिन एलिजाबेथ के टाइम पर भी वो ऐसी सोसाइटी में रहती थी जहाँ पर वुमेन को पॉलिटिकल पर्सनल पावर्स नहीं थी, रेस्ट्रिक्शंस थी। वो खुद क्वीन होने के बावजूद उस वक्त इंग्लैंड में वुमेन का स्टेटस बढ़ा नहीं सकी। अपने 45 इयर्स के राज में उन्होंने कभी भी शादी नहीं की, इसलिए उनको वर्जिन क्वीन कहते हैं। उनकी प्योरिटी इंग्लैंड की प्योरिटी को रिप्रेजेंट करती है। शादी ना करके वो इंडिपेंडेंट रही, शायद वो शादी कर लेती तो शायद उनकी इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंस पे असर पड़ता। इसके बाद उनकी कज़न मैरी का बेटा जेम्स किंग बन गया इनकी डेथ के बाद में 1603 में। तो James six of Scotland England में जेम्स फर्स्ट बना और इसके आने से ही Jacobean age शुरू हुई। दोस्तों, Elizabeth first divine rights of kings को मानती थी, मतलब कि ऊपर वाले ने हमको किंग और क्वीन बनाकर अपॉइंट किया है और किंग जेम्स भी इसी चीज़ को मानते थे और उनके बाद में <laughs> उनका बेटा चार्ल्स फ़र्स्ट तो खैर उसकी बात नहीं की जाए। अब कई क्रिटिक्स ये मानते हैं कि शेक्सपियर ने मैकबेथ को जेम्स के किंग बनने के तीन साल बाद में ही किंग को ट्रिब्यूट करने के लिए लिखा था। ये जो प्ले था मैकबेथ, ये किंग जेम्स की राजा बनने पर उनको ट्रिब्यूट करने के लिए लिखा था, क्योंकि उस प्ले में कहीं ना कहीं डिवाइन राइट्स की बात हुई है। लेकिन फिर भी स्कॉलर्स ये मानते हैं कि किंग जेम्स एलिजाबेथ जितना सक्सेसफुल नहीं था, वो बहुत एक सक्सेसफुल रूलर थी। लास्ट में हम लोग सोशल कॉन्टेक्स्ट की बात करते हैं दोस्तों। सोसाइटी शेक्सपियर के टाइम पर दो सोशल क्लासेस में बटी हुई थी। ये सिंपल ही है, दो सोशल क्लासेस कौन सी? पहली थी नोबल। नोबल लोग आते थे जिसमें एरिस्टोक्रेट्स, जिनके पास बहुत पैसा था। दूसरे थे जिनमें नोबल लोगों के अलावा सब कुछ आते थे। इन दोनों में फ़र्क ये था वेल्थ और पावर का। नोबल लोगों के पास जन्म के साथ ही सब कुछ था कि जिनके पास स्किल्स थी उनके पास पैसा नहीं था। उस वक्त सोशल मोबिलिटी थी। शेक्सपियर ने खुद अपने थिएटर से कमाए हुए पैसों से खुद का स्टेटस सिक्योर करने के लिए उसको यूज़ किया, उस पैसों को, उन पैसों को। अब वो अलग बात है कि उनकी तरह दूसरे लोगों को उस टाइम पर अपना सोशल स्टेटस उठाने की अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। उस टाइम पर वुमेन का स्टेटस भी ठीक नहीं था। हस्बैंड फैमिली का किंग था, जैसे स्टेट का किंग किंग था, वैसे ही हस्बैंड फैमिलीज़ का किंग हुआ करता था। उसके पास डिवाइन राइट थे। लोग एक फैमिली को आज जिस नज़रिए से देखते हैं दोस्तों, उस टाइम पर नहीं देखते थे। उस टाइम पर बहुत अलग नज़रिए से देखते थे। प्रॉपर्टी जाती थी फैमिली के फर्स्ट मेल चाइल्ड को। सिस्टम ऑफ पैट्रियार्की, वुमेन को ना तो वेल्थ मिलती थी ना टाइटल। क्वीन एलिजाबेथ भी क्वीन इसलिए बनी थी क्योंकि कोई भी मेल वारिस नहीं था इंग्लैंड की गद्दी पर बैठने के लिए, इसलिए क्वीन एलिजाबेथ क्वीन बनी। लेकिन उस पर भी अगर इनकी शादी हो जाती तब शायद सिचुएशन अलग होती। इसके अलावा वुमेन को एजुकेशन भी नहीं मिलती थी, प्रोफेशन की तो बात ही नहीं की जाए तो बेहतर होगा, क्योंकि एजुकेशन ही नहीं मिलती थी तो प्रोफेशन में कहाँ से वो हाथ आजमा सकती थी। खास कर कि हम जब लिटरेचर पढ़ रहे हैं तो एक्टिंग में तो वुमेन काम नहीं करती थी। लेकिन शेक्सपियर ने अपने प्ले मैकबेथ में, मैकबेथ में आप एक चीज़ नोटिस करोगे, लेडी मैकबेथ का कैरेक्टर कितना बोल्ड दिखाया उन्होंने, बड़ा एक्टिव रोल था लेडी मैकबेथ का। तो ये कई सारे प्लेज में आप देखोगे कि शेक्सपियर की वुमेन कैरेक्टर पावरफुल दिखाने की कोशिश करते थे। अब आप ये सोचोगे कि शेक्सपियर की कितने आगे की सोच थी, या फिर कमर्शियल पर्पस के लिए, क्योंकि पब्लिक को ये चीज़ नए टाइप की देखने को मिलती थी, क्योंकि शेक्सपियर के लिए पैसा और पब्लिक अटेंशन बहुत मायने रखती थी। वो तो क्लासिकल रेफरेंस भी उठाते थे। अब इसका मतलब ये थोड़ी वो कुछ सिखाने के लिए, वो तो इंटरेस्ट पैदा करने के लिए उठाते थे। क्या मालूम कमर्शियल पर्पस रहा हो ये सब करने का। अब उस टाइम पर लंदन कैसा था, लगभग दो लाख की आबादी थी दोस्तों। लंदन के बारे में बता दूं क्यों प्लेग आते थे उधर। उस वक्त लंदन में दो लाख की आबादी थी, भीड़ बहुत थी, सीवर सिस्टम नहीं था, गंदगी फैली रहती थी, गंदगी की वजह से प्लेग फैलने का खतरा बहुत ज़्यादा था। क्राइम रेट्स भी बहुत हाई थी क्योंकि लॉ इतना इफेक्टिव नहीं था, गलियों में लाइटें नहीं लगी हुई थी, तो ज़्यादातर रात के टाइम पर दुश्मन मर्डर कर जाते थे, तो रात के टाइम पर घर से मत निकलना वरना दुश्मन मर्डर कर जाएंगे। तो पाँच बजे इन लोगों का खाना भी हो जाता था। अब बहुत ज़्यादा पर्सनल जा रहा हूँ मैं, लेकिन इन सब के बावजूद लंदन कल्चरल, पॉलिटिकल और सोशल हार्ट था इंग्लैंड का। तभी तो शेक्सपियर भी हीरो बनने के लिए लंदन में गए थे। हीरो बनने के लिए नहीं, एक्टर बनने के लिए। अब थिएटर्स की बात करते हैं तो ज़्यादातर थिएटर्स दोस्तों टेम्स रिवर के साउथ बैंक पर लोकेटेड थे। इतना बाहर क्यों बनाए जाते थे? ज़्यादातर बाहर ही थे क्योंकि प्यूरिटन्स इसको बुरा मानते थे। प्यूरिटन इनको इमोरल मानते थे, इसलिए थिएटर्स को बाहर बनाया जाता था जहां पर प्रोस्टिट्यूशंस होते थे, मतलब कि वैश्यालय वगैरह, डॉग फाइटिंग होती थी, बुल बीटिंग होती थी, ये सब चीज़ें होती थी। लेकिन इतनी सब रेस्ट्रिक्शंस होने के बावजूद थिएटर्स उस टाइम पर दोस्तों सेंसरशिप से फ्री नहीं थे। मतलब सेंसर तो उस टाइम पर भी था। कहा जाता है कि पॉलिटिकल, सोशल और सेंसिटिव मैटर्स में आप प्लेज नहीं परफॉर्म करवा सकते। मतलब कि पहले तो टेक्स्ट को चेक किया जाएगा, कुछ केसेस में ऑफेंडिंग सेक्शंस में कटिंग होती थी, फिर जाके अप्रूवल मिलता था पब्लिक परफॉर्मेंस का। अब उस एज के थिएटर्स दोस्तों आज के हिसाब से बहुत अलग थे। आज जैसे थिएटर्स हैं, बंद बंद थिएटर्स होते हैं, आजकल तो एसी भी लगे रहते हैं थिएटर्स में, लेकिन उस टाइम पे ओपन एयर थिएटर हुआ करते थे। नेचुरल लाइट्स मिलती थी, ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक थिएटर में आती थी और एक थिएटर ज़्यादा से ज़्यादा दो हज़ार से तीन हज़ार लोगों को होल्ड कर सकता था। अब फ़ायदा ये था कि ज़्यादा लोग ओपन एयर थिएटर में आते थे, घुटन नहीं होती थी, ज़्यादा लोग देख सकते थे, कुछ इस टाइप का थिएटर हुआ करता था। तो ग्लोब थिएटर भी इसी टाइप का था। अब लड़कियों के रोल किससे करवाते थे ये? जैसे शेक्सपियर की ड्रामा कंपनी में लड़की के रोल किससे करवाए जाते थे? जवान लड़कों से, जिनकी आवाज़ अभी भारी नहीं हुई थी। तो दोस्तों ये था सोशल कॉन्टेक्स्ट। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।